और नोट टू, जो ऊपर ग्राफ बनाए थे उन्हीं से हम ऐसे ही बोल सकते हैं कि अगर फंक्शन मान लिया डिसकॉन्टिन्यूस है तब तो वो पक्का क्या होगा, नॉन डिफरेंशिएबल। ये ठीक है, अगर हम कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी की बात करें तो इसको अभी मैथमेटिकली हम प्रूव भी करेंगे। अगर फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो फिर वो डिफरेंशिएबल भी हो सकता है एंड नॉन डिफरेंशिएबल भी हो सकता है, ये ठीक है। अगर फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस है तो पक्का नॉन डिफरेंशिएबल होगा, अगर फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो वो डिफरेंशिएबल भी हो सकता है, नॉन डिफरेंशिएबल भी हो सकता है। अगर फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो उसका मतलब क्या है कि उसके ग्राफ में ब्रेक नहीं है, बट ब्रेक ना हो फिर भी कॉर्नर तो आ ही सकता है। कॉर्नर अगर आ गया तो नॉन डिफरेंशिएबल हो जाएगा, या स्मूथ ग्राफ आ गया तो डिफरेंशिएबल हो जाएगा, ये ठीक है। अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है और मैं उल्टा पूछूं कि वो कॉन्टिन्यूस होगा या डिसकॉन्टिन्यूस होगा, तो पक्का कॉन्टिन्यूस होगा, क्योंकि अगर डिसकॉन्टिन्यूस हो गया तो डिफरेंशियल हो ही नहीं सकता, ये ठीक है। अगर फंक्शन नॉन डिफरेंशिएबल है तो नॉन डिफरेंशिएबल तुम्हें दिखाई दे रहा है कि कॉन्टिन्यूटी में भी आ रहा है, यहाँ पे भी हो सकता है और यहाँ पे भी हो सकता है, तो फिर वो कॉन्टिन्यूस भी हो सकता है एंड डिसकॉन्टिन्यूस भी हो सकता है, दोनों ही पॉसिबिलिटीज है, ये ठीक है। इसको याद कर लिया। ठीक। अच्छा, अभी हमने बोला कि ग्राफ के ऊपर कॉर्नर आएगा तो वो कॉन्टिन्यूस नहीं हो सकता, सॉरी डिफरेंशिएबल नहीं होगा उस पॉइंट पे, ठीक है। तो ये जो कॉर्नर आएगा अगर वो बहुत ऑब्वियस है तब तो हम बता सकते हैं पक्का कि नॉन डिफरेंशिएबल है, ये ठीक है। अगर वो ऑब्वियस नहीं है तो फिर हम मैथमेटिकली चेक करेंगे, उसी के बाद बोलेंगे कि वो कॉन्टिन्यूस है या नॉन, सॉरी चेक करेंगे उसी के बाद बोलेंगे कि वो डिफरेंशिएबल है या नॉन डिफरेंशिएबल है। कहने का मतलब क्या है, मैथमेटिकली, ये ठीक है, अनलेस वेरी ऑब्वियस, जब तक बहुत ऑब्वियस ना हो, ये ठीक है, ऑलवेज चेक डिफरेंशिएबिलिटी ये ठीक है, ऑलवेज चेक डिफरेंशिएबिलिटी, ये ठीक है, बाय इवैल्यूएटिंग द लिमिट, कौन सा लिमिट, जो भी करस्पॉन्डिंग लिमिट है, ये ठीक है, नॉट बाय ऑब्जर्वेशन, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल वन, मान लिया अगर हमने मॉड एक्स का ग्राफ बनाया तो मॉड एक्स ग्राफ तो ऐसे बनता है, ये लाइन हो गया y is equal to x, ये हो गया y is equal to minus x। तो इस वाले केस में तो बहुत ऑब्वियस है कि जीरो पे नॉन डिफरेंशिएबल है, क्योंकि जीरो पे राइट हैंड साइड पे ग्राफ ऐसे जा रहा है, कॉर्नर दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो क्लियर कट कॉर्नर दिखाई दे रहा है, ये ठीक है। तो इस वाले केस में तो y is equal to mod x is non differentiable at x is equal to zero, क्योंकि क्लियर कट कॉर्नर दिखाई देगा, ये ठीक है। और मान लें एग्जाम्पल टू, कोई भी एक क्वाड्रेटिक मान लिया ऐसे है, ये ठीक है, ये अल्फा है, ये बीटा है, चलो नेक्स्ट पेज ले लिया। हम्म, एग्जाम्पल टू, मान लिया कोई क्वाड्रेटिक ऐसे है क्यू एक्स, ये ठीक है, ये अल्फा है, ये बीटा है। क्वाड्रेटिक तो एक पॉलिनोमियल होता है, ठीक है, y is equal to q x, ये तो एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। पॉलिनोमियल फंक्शन हमेशा कॉन्टिन्यूस होता है, डिफरेंशिएबल भी हमेशा होता है, ये ठीक है। अब मान लिया मैंने इस पे मॉड लगा दिया तो ऐसे ग्राफ बनेगा, ये ठीक है, ये अल्फा हो गया, ये बीटा हो गया, ये ग्राफ हो गया y is equal to mod q x का, ये ठीक है। अगर मैं अल्फा पे टेंजेंट खींचूं तो ये ऐसे लाइन आ रहा है मान लिया, ठीक है। तो इस वाले केस में जब ग्राफ ऊपर गया तो ग्राफ जब ऊपर गया तो क्या हुआ कि ये जो ये जो लाइन खींचा है, मतलब मान लिया स्ट्रेट लाइन है, सही से खींचा नहीं है, इसका जो लेफ्ट वाला पोर्शन है वो तो अभी भी ऐसे ही रहेगा जैसे पहले था, मतलब ये और ये दोनों पैरेलल है। राइट वाला पोर्शन क्या था कि जो नीचे था ये ऊपर चला गया, तो ऊपर चला गया तो ऐसे बन गया, ठीक है। तो अगर ये लाइन है इसका आधा टिक, आधा को मैं तोड़ के ऊपर ले जाऊं तो यहाँ तो पक्का क्या होगा, कॉर्नर आ जाएगा, वो भी दिख रहा है। तो इसमें भी हम क्या बोल सकते हैं कि y is equal to mod q x is non differentiable at x is equal to alpha and x is equal to beta, that is roots पे ये भी नॉन डिफरेंशिएबल है, इसको भी हम ऑब्जर्वेशन से बता सकते हैं, ठीक है। अब मान लिया आया एग्जाम्पल थ्री, मान लिया उसने एक फंक्शन दिया f x is equal to sine x, ये ठीक है, if x is greater than equal to zero is equal to x if x is less than zero, ठीक है। अब अगर मैं देखूं तो y is equal to x graph तो ऐसे बनेगा, ये तो हो गया y is equal to x and y is equal to sin x graph ऐसे बनेगा, ठीक है। अब इसने क्या बोला है कि एफ एक्स जो है वो sin x के बराबर है अगर x zero से आगे है, तो जीरो या जीरो से आगे आगे वाला, तो ये ग्राफ रख लिया, और जीरो से पहले वाला ये ग्राफ रख लिया, इन दोनों को मिला दिया, बाकी ग्राफ मिटा दिया और इन दोनों ग्राफ को मिला दिया, ये ठीक है। तो एफ एक्स ग्राफ बन जाएगा। अब एफ एक्स ग्राफ मान लिया ऐसे बना, राइट हैंड साइड पे साइन एक्स ये हो गया, ये ठीक है। अब लेफ्ट हैंड साइड पे y is equal to x, यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन बनेगा, ठीक है। अब स्ट्रेट लाइन कैसे बनेगा, एक बच्चे ने तो ऐसे बना दिया, ठीक है, और मान लिया दूसरे स्टूडेंट ने ऐसे बना दिया, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि अगर मैं इसे बोला ना कि ओरिजिन पे ये डिफरेंशिएबल है या नहीं है, तो जो ये ब्लू, जो ब्लू जिसने ब्लू लाइन डॉटेड लाइन बनाया जिस बच्चे ने, उसको तो ये ग्राफ ऐसे स्मूथ दिखाई देगा कि हम अगर मैं इस लाइन पे चलना शुरू करूं तो स्मूथली मैं साइन एक्स के ऊपर चला गया ऐसा, तो उसे तो लगेगा डिफरेंशिएबल है। और जो ब्लैक वाला है वो पहले इस डायरेक्शन में जा रहा था, फिर अचानक डायरेक्शन चेंज हो गया, तो उसे तो यहाँ कॉर्नर दिखाई देगा, ये ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं, मेरे को इस वाले केस में ये पूछा है ना कि ये जीरो पे डिफरेंशिएबल है या नहीं है, तो मैं ऐसे ग्राफ बना के डिफरेंशिएबिलिटी एनालाइज नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे ग्राफ बनाने के ऊपर डिपेंड करता है कि मेरे को कॉर्नर दिखेगा या नहीं दिखेगा। बेसिकली इसमें उल्टा है, इसमें हम ये नहीं कर सकते ग्राफ बना के फिर हम डिफरेंशिएबिलिटी एनालाइज करें। इसमें तो पहले डिफरेंशिएबिलिटी एनालाइज होगा, उसके बाद हम ग्राफ्स बना सकते हैं। मतलब अगर डिफरेंशिएबल हो गया, अगर डिफरेंशिएबल हो गया तो, तो फिर ये जो ब्लू डॉटेड लाइन है उस तरह से बनेगा। अगर नॉन डिफरेंशिएबल हुआ तो ये ब्लैक वाली डॉटेड लाइन की तरह बनेगा। मतलब इसमें हमें डिफरेंशिएबिलिटी चेक करना पड़ेगा। ग्राफ बनाने के लिए हमें डिफरेंशिएबिलिटी चाहिए, डिफरेंशिएबिलिटी ग्राफ से निकाल नहीं सकते, ये बोला गया, ठीक है। तो अगर मान लिया मेरे को देखना डिफरेंशिएबिलिटी जीरो पे, तो इन दोनों में इक्वालिटी कहाँ पे है, ऊपर है, तो एफ जीरो कितना हो गया, एफ जीरो कितना हो गया, जीरो। तो निकाल लिया, अगर हमने आर एस डी निकालूं मैं राइट हैंड डेरिवेटिव, तो that will be limit x is turning towards a f x राइट हैंड साइड पे तो डेफिनेशन साइन एक्स है तो एफ एक्स ये हो गया minus f zero upon x minus zero. I hope ये तुम्हें अभी याद होगा, ये तो कोर ही है इस पूरे चैप्टर का, यही लिमिट कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे ए का वैल्यू जीरो है, एफ जीरो का वैल्यू भी जीरो, तो ये तो हो गया limit x is tending toward zero sine x upon x which is nothing but one. ठीक है, अब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है, limit x is tending toward zero, इस बार लेफ्ट हैंड साइड पे ग्राफ एक्स से डिफाइंड है तो ये एक्स हो जाएगा, तो x minus zero upon x minus zero which is one. तो एल एच डी और आर एच डी तो बराबर हो गया। This implies function is differentiable at x is equals to 0 and f dash 0 is equals to 1. ये डिफरेंशिएबल हो गया, तब हमें पता लगा कि ये जो ग्रीन, सॉरी क्या बोलते हैं, ब्लू, ब्लू लाइन वाला जो है वो सही है ग्राफ। मतलब अगर मैं दोबारा ड्रॉ करूं तो it will look like this, smooth graph है। ये ओरिजिन हो गया, ये y is equals to x हो गया, ये y is equals to sin x हो गया, ये ओरिजिन है। ठीक है, एक्चुअल ग्राफ ऐसे बनेगा। और मेरे को कैसे पता लगेगा ऐसे बनेगा? डिफरेंशिएबिलिटी एनालाइज करने के बाद। ये ठीक है, ग्राफ बना के डिफरेंशिएबिलिटी एनालाइज नहीं किया है हमने। This should be kept in mind. ठीक है।